अब हम देखेंगे अठारास्व सताउन के क्रांती और राजस्तान इस पार्ट के अनहरम राजस्तान के दर जो अठारासो सताउन की क्रांती हुई थी उसके समय की इस्तति उसमें राजस्तान में कितनी सहनिक समय थी कहां कहां ब्रेटिस रेजिडेंट ते और उस समय किन घटनाओं की क्या प्रिस्थे दिन कि सब का क्या योगदान था उन सब के बारे में हम इस अध्यन के अंदर देखेंगे फिर हम अलग-अ सिस्टराबाद है निमच है अहुआ अधि जहां-जहां भी कुर्णती हुई थी अन कुर्णती के अलग-अलग ठिकानों का हम अलग-अलग पाट के अंदर क्या करेंगे अध्यन करेंगे बहुत ही विस्तरत रूप से आपको इसमें अध्यन करवाया जाएगा और हर kl advance 218-147 संग्राम फळा उसमें राजस्थान के एजन्टो गवर्नल जनरर्ण कौन ते लौड पैट्रिक लौरेंस उसमें कौन थे बारत के लौड़ जो पैट्रिक आप वह लौरेंस तो गवर्नल जनलर्ण यानि या घुत उनके साथ विबिन राजी वार्जियों positives की जा चुकी थी जिस में दिखो चैपटन nookman Seat और भभातपूर मेजर निक्सन संदेखो यही क्यूशन जो भी फरस्ट ग्रेड के इंदर पूझेकर गया था तो इन ही मेंचे प्रस्णू बन थे still प्रश्णों को आप अच्छी तरीके से क्या रखे ध्यान रखे हैं मेङ यहीं से प्रश्ण उठते हैं जो प्रश्णों के करी आपकी बुक्स के अंदर से ही फिर नीमच जो गवाली एर मद्यपरदेश के अंदर देवली टॉंग और अगला जो क्या है देवली का पर यहां पर यह गलत है यह नसीराबाद नीमच देवली जो टॉंग है और यहां पर है यहां कोटा नहीं है यहां पर है ब्यावर क्या सब्द है ब्यावर तो ब्यावर अजमेर के अंदर फिर एरिनपुरा पाली के अंदर और खेरवाड़ा उदेपूर आधी इस्तानों पर गया थी यहां पर इस्तिति कौन बेटिस सने टिकुडियां यहां पर इस्तिति जैसे नसीराबाद में कौन सी थी नेटीव होर्स फिल्ड बैंटरी नंबर छे थी जबक नसीराबाद के अंदर नुक्त थी तो यहां ध्यान रखना कौन कौन सी थी वह भी हमने पढ़ लिया जबकि अब देखते हैं नीमच के बारे में यह तो था नसीराबाद के बारे नसीराबाद में नेटीव होर्स फिल्ड बैंटरी नुमर छे पनरवी और तीस वी और जो फ्रस्ट बंगाल जो केवलरी बहत्वरी बंगाल इंफेक्टरी और साथवी इनफेक्टरी गवाली यह पर यह कहां पर थी नहीं मच के अंदर जिबके हम देखते हैं देवली कोटा में भी इसी परकार की क्या थी ब्रिटिश टुकुडियां अलग अलग जगे पर तैना थी इसके अतरिक्त हम देखते हैं कि एरनपूरा ब्यावर और खेरवाड़ा में भील टुकुडियों के साथ साथ फर्स्ट बंगाल केवलरी भी क्या थी नुक्त थी अजमेन जो कि उसमें केंदर साथ इलाका था इसमें पंदर भी बंगाल जो नेटिव इनफेक्टर के इस समय में राजस्थान में एक भी यूरूपिय स्पय तयना नहीं था यहनि इस समय कुल लगबग पांच हजार जो सेनिक थे इन सब चाउनियों के दर जो सारे के सारे क्या थे भारती थे आलांकि इनके क्या थे अधिकारी अंग्रेज थे लेकिन ये क्रांतिकारी क्या थे यहां सोरी अपने सैनिक क्या थे सारे के सारे भारती थे इसी कारण अंग्रेजों को सबसे ज़्यदा डर था इसका का इस कारण जब राजस्थान में 1877 के जो 77 अग्राम के आग फेली तो बटी सदिगारी को अच्चिंतित होना सुबह था कि उनको लग रहा था कि अगर सबी यहां पर से निकभारती हैं अगर वो विद्रो हुई विद्रो ही हो गए तो अंग्रेजों को इस्तति करना क्या हो जाएगा कठीन हो जाएगा तो ऐसी इस्तति के अंदर अंग्रेजों की यहां बर भाग्य ने साथ दिया था कि यहां के राजस्थान के एक भी में कहां होती है मेरट से शुरू हो जी जिसकी सूचना राजस्थान के एज जी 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 जो पैटिक लॉरेंस को उन्नीस में एठार सो सतावन को मिलती है और उस समय वो कहां पर होते हैं अपने माउट आब उपर जो उनकी क्या थी ग्रिस्मिक कालीन राजदाने थी सारे जो एजेंट जो इनके पॉलिटिकल एजेंट थे वो भी उस समय वहां पर अजमीर के अंदर गए हुए थे तो यहां पर एजी सी ने फटा पट अपने निर्देश जो सूचना मिलते ही अलाकों में सांती बना रहे और विद्रोई को अपने इलाकों में नहीं गुसने दे अगर कोई विद्रोई आता है तो का अगर परवेश कर ले था उसको ततकाल बंदी बना ले और इसके अलावा एजी जी के सबसे सामने यह आदिस दे दिया यह जल्दी से उसने करने का इन्होंने क्या कर लिया था व्यवस्ता कर ली थी अब देखते हैं नसीराबाद के अंदर जो चावनी में जो संग्रस हुआ था उस संग्रस के हम बारे में देखते हैं तो राजस्तान में 1857 संग्रायम का संकेत नसीराबाद से प्रारंब हुआ यानि राजस्तान के के सामने अजमेर की जो सुरुक्सा का बहुत मैत्पून मुद्दा था उनकी समस्या थी क्योंकि अजमेर शेहर के अंदर भारी गोला बारूद और सरकारी खजाना था यह दिवो सब अगर विद्रोयों के हाथ पड़ा तो इस तती विद्रोयों के बड़ी सुद्रण हो जाए और आए चैशिजे को शिर्स था कि यह क्या कर सकती है विद्रोयों कर सकती है और मेरेट से आए तो अपने साथ विद्रोयों की भावना लेकर आए इसका इन दोनों कमपणियों वका भी हैं नसीराबाद भीज़ गया ईब जबकि दो मेयर बटालियन बुलानी हन चाहलावा जो डीसा गुज्राच से भी क्या किया एक यहरूपिया सैना बेजने को कह दिया ता इस सारे घटनाक करम से क्या हो गया था इन जो नसीराबाद के अंदर जो पनरवी नेटिव इंपेक्टरी थी इनके सेनिकों के अंदर बढ़ा और संतोस हो गया क्योंकि इनके सेनिकों ने ये विचार किया कि अंग्रेजों ने ये कारवाई इसलिए किये कि अंग्रेजों उन पर क्या करते हैं विश्वास नहीं करते है और इसके लावा अंग्रेजों ने इन्हें दबाने के लिए ही सारी कारवाई किये और गोला बारूद भी जो तोफे तियार करवाई गोला बारूद भरके जो तोफे तियार करवाई वो उनको दबाने के लिए ही तयार किये तो ऐसी इस्तती के अंदर यहां क्या होता नसीराबाद के अंदर विद्रो की जवालाएं बढ़कने लग जाती इसके अलवा दिली और बंगाल से जो सादू वेसों के अंदर कौन आए थे करांती कारी आए थे और उन्होंने यहां करके सर्बी वाले कार्तूसों के विरूद विद्रो करने का जो संदेस इस नसीराबाद के अंदर किया किया ता प्रचारित है किया ता इस से अफवाओं का बाजार घर्म हो गया और कुछ सेने जो बाजार में गई हुए थी उन्होंने इस तरीगी की सुचनाओं को सुना और वापस आकर कि अपने सेनिकों को इसके बारे में बता दिया और इन्होंने क्या एन फिल राइपलों का प्रयोग करने से मना कर दिया क्योंकि इनके क्या था कार्थूसों के उपर क्या जो टोपी है जो कैप को दांतों से काटना था और जिसको कहा जाता था कि कार्थूसों को चिकना करने के लिए गाय और सुवर की स चाहते हैं तो इसी बात को लेकर कि यहां के सेनी क्या कर देते हैं विद्रो कर लेते हैं हाला के अंग्रेज जो ने इस घटना के रीक कवर करने के लिए क्या किये थे तुरंत यह आधिस पर चारित करती है थे कि वह जो चर्बी वाले कार्थूस उनका प्रेग नहीं किया यह भी गव का क्या किया जाता था मूस मिलाए जाता था ऐसी घटनाओं के बीच में 28 онको सांब के चार बज़े नसीराबाद के सेनिकों ने क्या कर दिया विद्रो कर दिया और बिटेंड की और से नसीराबाद इस तित जो सेनाओं को निसस्तर करने का प्रयास किया गया जिसने क्या किया किया आग में घी डालने का काम किया ता सेनिको को जो आयो डिपो होता वह खड़ा करके उनसे थिया लेने का प्रयास किया और यहीं से सेनिकों ने क्या कर दिया विद्रो कर दिया तो यह अफ़ाय वाली बात हमने पढ़ ली थी जो यहां रही थी अब क्या 27 मही को यह समाचार फैला अब जब देखो इस से एक दिन पंदर भी नाइट इनफेक्टरी जो आजमेर में तैनाती आजमेर से यहां भेलिया तब डीसा से एक बटालियन बुलाई और उसको भी यहां बनाया लगा कहां नसीराबाद बेजा गया था और डीसा से बटालियन इस छेतर में बुलाई गई ताकि वो इंच सेनिकों को क्या कर रहें इस फ्टान ले और इन सेनिकों को इसको बटालियन को भंक किया जाएइगा तो इससे संदी बिगटने लग लगी क्यूंकि यहां के नसीराबाद को लगा कि बोडिय quedar की बृच्भीस us água सेनिकों ने क्या कर दिया विद्रों कर दिया परंध required डिया ग्यात क्षय का स शुरुक से तर जा पाया थे हालां कि विद्रोई जो सेनकों थे उन्हों ने भी उन्हें मारने का उतना यतना नहीं किया था तो इसने जो फ्रेश्ट बोंबे जो लांसर इसने ब्रिटी साधिन का पालन करते हुए अपने साथियों पर किया कि गोली चले लेकिन जो लाइट इन्फेंक्टरी और जो ग्रेनेरियर कमनी थी उन्हें गोली चलाने से क्या कर दिया इंकार कर दिया और उन्होंने अपने थे European सातियों के साथ इसमें इसको क्या हनना पीछे फटने को बाद्य होना पड़ा क्योंकि इस तती बड़ी भयानक हो चुकी थी उनके नियन तरन से बाहर हो चुकी थी और उसके काफि सारे जो अंग्रेज अधिकारी जो साथी थे वो क्या हो चुके तो यहां से पलाइन कर साथ करृनल पहनी जो क्या थे कॉर कमार्डर थे घटना इस्थल पर ही किया मारेगी आलाकि यह कुछ पले कि दिखातए कि जब अंग्रेज जो इतीकार्य यहां Täन तो यहां से झो भागते हैं जब अदिकारी तब राश्क के अंदर इकांस जाने का नीछे करतें see Bya ஓर की तरफ जाते तो प्यावर की तरफ जाते हैं तब करणिल पहनी क्या होता घुड़े के उपर होता है और इस सारी इस्तति को देख करके इनके परिवार वादी सुर्खसा की चिंतित होकर वो भी साथ में थे तो इसको क्या आता है मारक के अंदर क्या आ जाता है जिससे नर्वस हो जाता है और गोड़े से नीचे गिर कर सड़क पर गिरता है और क्या होता है यह मर जाता है और दो अन्य ब्रिटिस अधिकारियों की भी क्या हो जाती है मरतियों दो अन्य ब्रिटिस अधिकारी कौन थे एक तो था इस्पोर्टिस वुड और दूसरा था न्यूबरी ये नाम ध्यान रखना ये पूछ लिया जाता बाद चाहवनी को नष्ट कर दिया और कहां गे दिली की और प्राइन कर यहां के वल चार अंग्रेज अधिकार ही इसके बाद भी कुछ अंग्रेज अधिकार जैसे तीस वी नेरटिव इनिपक्ट में थे जिनों ने शुरूख से चोड़ा था इनों ने और जो वोंबे के वल से तुरूंत अंग्रेज जिर्दिकारियों की हत्तिया की होती तुरूंत मिलकर कार्वाई की होंदी इसके नतीज कुछ से कि अलगी होते हैं अब इन सेनिकों ने क्या किया क göra चाओनिकों आग लगा दी जुआ का सर्च वहां क réflच तब इनके रहने के जो अंग्रेज अधिकारियों के जो बंगले थे उनको आग लगा दिया और उसमें क्या कर दी लूट पार्ट से इनने बढ़ा अच्छा माल हाथ लगा जो वेतन के रूप में से निकों को बाट दिया बहुत सारा सामन इनके पास हो गया था तो यह अजमेर ने चलेंगे और दिली जब गए तो दिली का जो घेरा ढाल करके अंग्रेज बटालेन बठी हुए थी उनको पीछे से क्या कर दिया उस्हे पर हमला कर दिया और इस कानी से अंग्रेज बटाली उनको क्या करना पड़ा हारना पड़ा ता तक पहँचे त margin अठारा जुन को एनको नस्राबाद की करांतिकारी दिली पोच्चके इनके दिली पोच्चने से यहां इस्तती बहुत अच्छी हो गए थी अब अंग्रिजों में जाकर हमला करें तो इसको रोकने का प्रयास किया था लेप्रिनेट माल्टर और लेप्रिनेट हिद्गोट तो इनके नित्त वाली छेनाओं ने क्या किया था इन करांती कारियों को वहां क्या किया था रोकने का प्रयाज किया और इसके लिए लेप्टिनिन माल्टर और जो लेप्टिनिन हिट कोट के नेतर्थ में लगबग एक जार मेवार के चैनिकों ने क्या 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 पीछे क्या लेकिन उनने क्या हुई थी सफलता प्राप्त नहीं होने का मुख्य कारण क्या था इनके साथ में जो टुकडियां थी वो जरूर थी लेकिन उनके सानुपुती क्या थी इन करांती कारियों के साथ में थी इस कारण इनके सानुपुती करांती कारियों के साथ होने के कारण ही क्या थी अंग्रेजियों को इच्छेतर में क्या थी इच्छ विपलुब कारी को अपने परदेसों से आसान इससे गुजर ने दिया और जो मारवाड और जैपूर यानि जोद्पूर जैपूर की सेना उन्हें भी इसका मदद की थी लेकिन फिर भी इसको वो रोक पाने में सफल नहीं हो पाए थे इस तत्यस बात का संकित मिलना कि ने का इन्होंने क्या किया था कोई परियास इनके द्वारा नहीं किया गया अब इदर क्या थे यह सेनी कहां पहुंच चुके हैं दिली की तरफ क्या कर गए हैं प्रस्तान कर गए और जो इनके साथ ही पीछे रह गे थे उन्होंने भी क्या किया जिन्होंने विद्रो नहीं जिसके बारे में पहले उतजना फैलती अप्वा फैलती है वह अप्वाँ अब हकिकत में बदल जाती है जब नसीराबाद से जो बनाई युड़ूपीस सैना की जो टुकडी थी वह यहां आ जाती है क्योंकि उनकी वहां जो राजकी फोजों की उपस्तितित्रे को उन्होंने यहां पर पहुंच गए यहां पर पहुंच गए थे अब ऐसी स्थती में यहां की स्थती बड़ी हो गई थी विकट दज जुलाइ अठारा सो सता उनको एजन्ट गवर्णर जनरल के दवारा इस टुकड़ी को नीमच बेज दिया कौन सी जो डीसा से यहां पहुंची थी इस नसराबाद सेनिक पूर अशन तो सुओं का बाई पहले भी हमारे उपर हो विश्वस किया गया अजमिर सटा कर यहां बेज जो से भूला चब्ली स्थी सब wenn we इस more उंपेशन हो गई है तो यहां पर इसमें जो बार्वी नेटिव इनप्टरी और बंबी के व्लरी जो सेनिक थे वो बड़े उत्यजेत हो गए और यह बात कब की है यह अगस्त इधाफ़्य विंप्रेकर्टरी उनके सैनिकों में क्या फैली उत्य ना फैली और वो लोग विद्रों पर क् अंग्रेज बड़े कै तो एसी मीधियेन्त कर दिया आ Например 018 चेलबर साथ दिया था अंग्रेजों का और अपने साथ यह कीं मदद नहीं की ति अब उसकी बारे यह तो इस तरीचे से धीरे धीरे जो विद्रोप होते देने थे उस गौन अंग्रीजों को डबाने में बड़ी ऐस शान्य इसके से निकों ने कमांड के आदिस्मान ने सिंदा इनकार कर दिया और अपने अन्य सात्यों को भी इसका अनुसरन करने को का उनसे भी का आप भी ऐसा ही करें और अंग्रेज जो आदे से उनको नहीं मानें लेकिन परन्तु अंग्रेज जो ब्रिटिय सिरकार ने कठोर यहां कदम उताए क्यों पहले से जो यहां करांती हो चुकित इस बार ब्रिटिय सिरकार क्या थी बड़ी तेयार थी तो उसने यह पर फटावट किया कि एक सेनिक को क्या कर दी गोली मार दी गी यानि जब पहले इसको क्या किया सस्त्रहिन किया फिर जो 10 अगस्त 1857 को बंबई केवलरी का एक सेनिक था उस एक सेनिक ने क्या कि और विवस्ता उत्पन करने किया प्रयास किया और अपने साथियों को भी विद् इसके पांच जो और सेनिक को यानि जो पांच इसके मुख्य नेता थी उन मुख्य नेताओं को क्या कर दिया फांसी पर लड़का दिया और सेज सभी बारती जो थे सेनिक उनको क्या कर दिया उन से क्या कर दिया नीज सथ्तर कर दिया और उनको यहांपर छोड़कर सामनी को चला जाना यान को तैसे प्कीК जो बाद में आदेस देदिया कि नसिरा बाद के इंदर उपस्ते जो भी हिंदू सिपाई उनको सेवा से क्या कर दिया जाए मुक्त कर दिया जाए तो इस तरीके से हम देखा कि इस जो सुलक्तिया को अंग्रेजों ने क्या कर दिया तुरूंति इस पर काबू पार लिया था यानि उस तुरूंति समय के जिस से क्या हुआ इच्छेतर में फिर क्र